Hello, welcome back, welcome to engineers platform. आज मैं यहाँ पे देखने वाला हूँ ट्रांसफार्मर के आउटर मोस्ट पार्ट पे क्या होते हैं और इससे रिलेटेड कौन-कौन से हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाते हैं, जनरली एग्जामों में आते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में पहले मैं बात कर लूँ। यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर है जिसके मोस्टली आउटर पार्ट की बात करूं मैं, इनर पार्ट के बारे में आप रेगुलर पता होता है, लेकिन आउटर पार्ट की बात करूं जैसे कि conservator, Buchholz relay, breathers, next Silicagel के बारे में, bushing and magnetic oil gauge and radiator, ये सात ऐसे पॉइंट है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है, जिसको हम एनिमेशन और विजुअलाइजेशन के थ्रू बहुत बेहतरीन तरीके से आपके सामने रखने वाला हूं। सबसे पहले हमारे सामने आता है conservator. ट्रांसफार्मर के जो आउटर मोस्ट पार्ट होते हैं, ये जब देख-, देखते हो ये आपके लिए conservator है। यहाँ पर ये conservator बहुत बल्कि साइज में भी होता है पावर ट्रांसफार्मर में, और डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर अगर आप देखते हो तो इसकी साइज इतने बड़े नहीं होते एज कंपेयर टू इसके जो टैंक होते हैं, मेन टैंक। यहाँ पे ये देखोगे ये मेन conservator होता है और यहां से हमारा Silicagel का कनेक्शन होता है, वीदर जिसको बोला जाता है। तो यहाँ पे ये होते हैं। अब ध्यान रखना, बखोल्ज रिले की भी चर्चा हम करेंगे, लेकिन एक बार चाहूं मैं चाहूंगा कि पावर ट्रांसफार्मर के अंदर किस तरीके से हमारे बड़े बड़े ये भी टैंक जो है ना conservator का, वो बहुत बड़ा होता है। एक बार आप देखिए, अगर आप conservator की बात करोगे, यहाँ पे conservator देखिए, बड़े ट्रांसफार्मर के अंदर conservator का साइज आप देखेंगे इस तरीके से कितना बड़ा होता है। तो ये भी टैंक एक पावर ट्रांसफार्मर के अंदर conservator का साइज भी बहुत बड़ा होता है। और ये conservator के अंदर अगर आप बात करोगे यहाँ पे, तो conservator के अंदर अप्रोक्सीमेट 50% ऑयल फिल किए जाते हैं। इसमें अप्रोक्सीमेट 50% आपके ऑयल फिल्ड होते हैं और इसी से लगे होते हैं वीदर्स। और इसका ऑयल का क्या काम होता है, अगर इस ऑयल की आप बात करोगे तो conservator के अंदर जो ऑयल यूज किए जाते हैं, यहाँ पे कंप्रेशन और एक्सपेंशन होते हैं ऑयल के, जिसकी यूज की जाती है। अगर मैं यहाँ पे आपसे बता दूं, यहाँ पे इस टैंक के अंदर थोड़ा सा अगर यहाँ पे आपको विजुअलाइजेशन हो तो मैं कुछ आप लोगों को बताऊं। ये टैंक जो होगा इस conservator के, ये देखिए, ये जो conservator का जो टैंक है ना, ये हमेशा लगा होगा मेन टैंक के थ्रू, और इसमें 50% ऑयल यूज किए जाते हैं। एक्चुअली इस conservator का यूज क्या होता है, इसमें 50% ऑयल किस लिए रखा जाता है, ध्यान से समझिएगा। एक्चुअली जब आपका गर्मी के दिनों होते हैं तो डे और नाइट का टेम्परेचर डिफरेंस बहुत ज्यादा हो जाता है, जिसके कारण ऑयल बहुत हीटअप होते हैं। दिन और रात में कंप्रेस होता है क्योंकि कूल होता है, और दिन में हीटअप होने से गर्म होते हैं। दूसरा रीजन और भी होता है, अगर लोडेड कंडीशन ज्यादा होता है, एक ट्रांसफार्मर अगर हाई रेटिंग पे रन कर रहा हो या ओवरलोड या लोडेड कंडीशन पे रन कर रहा हो, तो उसमें करंट की वैल्यू बहुत ज्यादा होती है, जिसके कारण उसका कंडक्टर हीट होता होता है। तो यहाँ पे ट्रांसफार्मर के टैंक के अंदर जो ऑयल होते हैं ना, ये भी बहुत हीट अप होते हैं। तो ये क्या होता है, एक्सपेंड करता है। तो जब भी एक्सपेंड करता है तो ये क्या करता है, यहाँ पे इसके ऑयल लेयर को बढ़ा देता है, यहाँ पे ऑयल के लेयर को बढ़ा देता है। और ऑयल के लेयर को जब बढ़ाता है तो इसके थ्रू जो वेदर होते हैं वो एक तरीके से श्वसन की प्रक्रिया आप कह सकते हो, सांस लेते हैं, है ना। यहाँ पे श्वसन की प्रक्रिया होती है जिसमें एयर यहाँ पे क्या होता है, एटमॉस्फेयर से एयर को एब्जॉर्ब करता है और इसके थ्रू इसमें जाता है। तो ध्यान रहे आपका इसमें 50% कितने ऑयल होते हैं, कई बार आपके एग्जाम में 40 टू 70% ऑयल के भी ऑप्शंस होते हैं। ये देखिए एयर सेल होते हैं, ऑयल का कंप्रेशन होता है, ऑयल का एक्सपेंशन होगा तो ऑयल का लेवल बढ़ता है और एक्सपेंशन से ऑयल का लेवल जब बढ़ता है तो यहाँ पे आपका एयर रिलीज होता है, और जब ऑयल का लेवल घटता है, कंप्रेस होगा तो ये ऑयल का लेवल डिक्रीज करेगा, तो ऐसे कंडीशन एयर को एब्जॉर्ब करता है थ्रू Silicagel, और इसी के कारण Silicagel का कलर भी लगातार चेंज होता है। ध्यान रखिएगा ब्लू कलर का अगर दिखे तो आपका सही Silicagel इंडिकेट करता है, और जैसे ही मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है धीरे धीरे वही Silicagel, तो उसका कलर पिंक हो जाता है। नेक्स्ट मैं बात करने वाला हूं आपका, यहाँ पे देखेंगे तो हमारे लिए है इंपॉर्टेंट टर्म एक तरीके से बखोल्ज रिले। ये एक ऐसा फॉल्ट डिटेक्शन का इंस्ट्रूमेंट है, रिले है, जो फॉल्ट आने से पहले चीजों को डिटेक्ट करता है। ये दो तरीके से ऑपरेट होते हैं, अगर माइनर फॉल्ट रहा तो ये अलार्म देता है और मेजर फॉल्ट रहा तो सर्किट ब्रेकर से ट्रिप करवा देता है और आपका ट्रांसफार्मर सेफ होता है। अगर ये बात किया जाए तो कई बार ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बखोल्ज रिले का पोजीशन क्या होता है, तो हमेशा ध्यान रखना मेन टैंक, ये जो हमारा ट्रांसफार्मर का मेन टैंक है और ये conservator है, इन बिटवीन हमेशा इसके बीच यूज किए जाते हैं। यही है जिसको बड़े से साइज में आपको दिखाया गया, ये आपका बखोल्ज रिले है। ध्यान रख लीजिए ये इंटरटर्न यानी इंटरनल प्रोटेक्शन को हमेशा बताता है, इससे कई क्वेश्चन बन जाते हैं आपके। और दूसरा conservator और मेन टैंक के बीच होता है, इसमें फ्लॉट जो होते हैं वो मरकरी स्विच और फ्लॉट वगैरह यूज होते हैं। ध्यान रखिएगा इसके अंदर जो मरकरी स्विच और फ्लॉट यूज होते हैं, कम अगर फॉल्ट का लेवल बहुत छोटा है तो ये अलार्म बजर यानी बजाता है, आवाज को बजाता है, और इसके फॉल्ट के लेवल अगर बहुत ज्यादा ट्रांसफार्मर के अंदर हीटिंग हो रही है तो उसके क्या होते हैं, गैस जो रिलीज होते हैं वो इसी से होके जाके टकराने के कारण ये ऑपरेट करता है। अगर ये ऑपरेट करता है तो ये हेवी सिग्नल जब किस कंडीशन में देगा, जब फॉल्ट का लेवल इंटरनल फॉल्ट बहुत ज्यादा होगा, बड़ा होगा, ऐसे कंडीशन में सर्किट ब्रेकर को सिग्नल देकर सर्किट को ट्रिप कराने का काम करता है। तो ये है आपका अबाउट बखोल्ज रिले। नेक्स्ट आपके सामने है Breather. ट्रांसफार्मर के अंदर Breather का भी बड़ा एप्लीकेशन होता है। Breather क्या है, एक तरीके के ये रेस्ट पोजीशन कह सकते हो आप। Breather जो होते हैं, टैंक जो conservator होता है आपका, conservator होता है, उसके अंदर देखोगे तो ये Breather लगे होते हैं यहाँ पे, और इसके अंदर क्या भरा जाता है, Silicagel. ओके, Silicagel भरा जाता है। ये ध्यान रहे आपको, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि विदर के अंदर क्या फिल किए जाते हैं। यहाँ पे ये जो ये है यही Silicagel है, विदर में जो प्रोसेसिंग में यूज होते हैं, ध्यान रखना है। ये इसका कलर दो तरीके से देखने को मिलेगा, एक तो होगा ब्लू एंड दूसरा कलर देगा पिंक। याद रखना ये कब किस कलर में होता है ये भी आपके एग्जाम में लगातार देखने को मिलता है। अगर ये एब्जॉर्ब नहीं किया, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब नहीं किया होता है तो इसका कलर हमेशा आपको दिखेगा ब्लू। जब ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है तो इसका कलर दिखेगा आपको पिंक, जिसको प्रैक्टिकली आपने ट्रांसफार्मर यहाँ पे दिखाया गया है। जो एब्जॉर्ब, ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर रखा है तो ये आपका है कैसा, पिंक कलर का दिख रहा है, जो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब नहीं कर रहा है अभी, तो ये आपका क्या है, ब्लू कलर का दिखेगा यहाँ पे। इन चीजों का भी ध्यान रहे, अगर ये पिंक कलर होता है तो बाद में इसको क्या किया जाता है, रिप्लेस कर दिया जाता है। इसको रिप्लेस करना बहुत जरूरी है मेंटेनेंस पर्पज से। मेंटेनेंस पर्पज से इसको क्या करना होता है, आपको रिप्लेस कर देना होता है। तो ये Silicagel होता है, कई बार एग्जाम में आपसे लगातार इसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। विदर ध्यान रखें, विदर क्या है, जिसके थ्रू क्या करते हैं हमारा कंजर्वेटर्स एब्जॉर्ब करता है, लगातार एक्सपेंड होता है। आपको पता है ना, शोषण की एक तरीके से प्रक्रिया समझो क्या होता है, अगर ऑयल एक्सपेंड किया तो ऑक्सीजन बाहर रिलीज होता है, ऑयल अगर कंप्रेस होता है conservator का, तो ऐसे कंडीशन में एयर का क्या होता है, यहां से देखिए, यहीं से एयर, ये एटमॉस्फेरिक एयर यहाँ पे एब्जॉर्ब करता है और रिलीज भी करता है, एयर को एब्जॉर्ब भी करता है और रिलीज भी करता है। तो अगर मॉइस्चर चला जाता है तो उसके कारण इसका कलर पिंक हो जाता है। इसका कलर मॉइस्चर के कारण क्या होता है, पिंक, जिसको आपको रिप्लेस करना पड़ता है। मॉइस्चर नहीं जाना चाहिए टैंक के अंदर, कभी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, इस चीज का ध्यान रहें। कई बार ये भी पूछता है कि इसके अंदर ऑयल कैसे होते हैं, या तो मिनरल ऑयल होते हैं, ओके, और आप बोल सकते हो कि यहाँ इसमें नेप्थाइन का कॉम्बिनेशन होता है इस ऑयल के अंदर। नाउ मैं यहां पर डिस्कस करूंगा ट्रांसफार्मर की बुशिंग की। बुशिंग भी ट्रांसफार्मर का एक आउटर पार्ट होता है। आउटर पार्ट की बात करूं तो यहाँ पे बुशिंग एक पार्ट होता है। जब आप देखते हो आपके डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, घरों को सप्लाई देने वाला जो ट्रांसफार्मर होता है डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर, वो इस तरीके से कुछ के साइज बड़े दिखेंगे एंड कुछ के साइज छोटे दिखेंगे। लो वोल्टेज साइड को हमेशा इंडिकेट करता है छोटा वाला। नेक्स्ट अगर हाई वोल्टेज साइड की अगर बात करोगे तो ये होता है आपका बड़ा वाला। हाई वोल्टेज लेवल होगा तो इसका साइज बड़ा होगा, ये बुशिंग होता है। ये लो वोल्टेज साइड के लिए इसका साइज छोटा होता है। ध्यान रखें, अगर ये तो अभी नहीं दिख रहा आपको, इनर साइड में भी ये बुशिंग इनर साइड में भी इसके साइज अंदर थोड़े डेप्थ में होते हैं, ताकि ये मेटल से इसका साइज ऐसा बड़ा क्यों होता है, छोटा क्यों होता है, क्योंकि वोल्टेज ट्रांसफार्मर की बॉडी हमेशा किससे कनेक्ट होती है, अर्थिंग से। अर्थिंग मतलब जीरो वोल्ट, और ये काफी हाई वोल्टेज होता है, इसलिए दोनों के बीच इस जीरो वोल्ट और इस high voltage high voltage high voltage के बीच गैप होना चाहिए, अदरवाइज क्या होगा, लीकेज करंट होगा। क्या होगा, लीकेज, यानी कैपेसिटेंस इफेक्ट कहीं ना कहीं फॉर्मेशन होगा। इससे बचने के लिए हम बुशिंग का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट आपके सामने एक और टॉपिक है जो ट्रांसफार्मर के आउटर बॉडी में आपको देखने को मिलता है, जिसको बोला जाता है Magnetic Oil Gauge, जिसको एमओजी बोला जाता है। ये क्या होता है ट्रांसफार्मर के अंदर, देखिए है conservator, conservator के क्या अंदर क्या होता है, जब ऑक्सीजन यहाँ पे जब ये ऑयल कंप्रेस और एक्सपेंड होता है, ऐसे कंडीशन में क्या होता है, एमओजी, ध्यान रखिए ये क्या करता है, ऑयल के लेवल को, ये इसके जो ये आप देखोगे ना, ये पार्ट जो होते हैं फ्लॉट होते हैं, ये ऊपर नीचे मूव करता है, जिसके कारण एक सिग्नल आपको दिखाई देगा, ये ऊपर दिख आपको एक इंडिकेटर होगा जो ऊपर नीचे आगे पीछे ऐसे दिखाई देगा इंडिकेटर, कभी इधर इधर का मूवमेंट, ये जैसे ऊपर नीचे करता है उसके करस्पॉन्डिंग ये मूवमेंट करता है और ये बताता है कि ऑयल का लेवल क्या है। दूसरा एक नॉर्मल इंडिकेटर भी होता है जो आपके ऑयल के लेवल को conservator में लगातार शो कर रहा होता है कि हाँ ये क्या है। तो ध्यान रखें ये एक नॉर्मल इंडिकेटर होता है जो ऑयल के लेवल को बताता है। यहां पे जो इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं जिसको इंडिकेटर कहते हैं हम, वहां पे जो आपका इंस्ट्रूमेंट का पॉइंटर कहां पे नीडल जाएगा उस चीज को बताने के लिए यूज किए जाते हैं क्या, magnetic oil gauge. Magnetic oil gauge, ध्यान रहे इस चीजों का। आपसे पूछता है यहाँ पे कपल ऑफ मैग्नेट्स यूज किए जाते हैं, इसके अंदर साइड दो, एक यहाँ पर और एक यहाँ पे मैग्नेट यूज किए जाते हैं। ये क्या होते हैं, मैग्नेट, इसीलिए बोला जाता है Magnetic Oil Gauge. ये भी होता है जिस जो इंडिकेटर के रूप में आपका काम करता है। नेक्स्ट टर्म आपके लिए आता है रेडिएटर। अगर रेडिएटर की बात करूं तो रेडिएटर मेनली आपके कूलिंग पर्पस के लिए यूज होते हैं। अगर यहाँ पे ध्यान रखें तो ये रहा आपका आउटर साइड, ये रेडिएटर है। अगर हैवी ट्रांसफार्मर की बात करें तो सिर्फ ऑयल से कूलिंग कंपीट नहीं कर पाते हीटिंग, उसके लिए हम इसके मेटल को चाहते हैं ज्यादा से ज्यादा क्या हो, कूलिंग प्रोवाइड की जाए। अगर ये कूलिंग इसको प्रोवाइड करना है तो उसके लिए रेडिएटर और फैन का भी इस्तेमाल करते हैं। तो ये रेडिएटर होता है, ये ये आपका ट्रांसफार्मर का जो आउटर साइड होते हैं जो मेटल बॉडी से कनेक्ट होता है बॉडी के अंदर, वो ये हम आपके क्या होते हैं, रेडिएटर होते हैं, जो मेनली जो कूलिंग प्रोवाइड करने का काम करता है बॉडी ट्रांसफर। चूंकि एक सॉलिड कंडक्टर होते हैं, ये आयरन एक क्या है, आयरन एक कंडक्टर है, उसके थ्रू पतले पतले ब्लेड्स के थ्रू यहां से कूलिंग प्रोवाइड की, ये कूल होगा तो आपका ये मेटल का बॉडी भी कूल होगा। तो रेडिएटर इस तरीके से आपको दिखाया जाता है, आसानी से चीजों को विजुअलाइज कर सकते हैं। तो करेंगे आज के लिए इतना ही, गुड लक।